Hello friends, recipe Pitara channel में मैं रंजू जी आप सबका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, बारिश के दिनों में सब्ज़ी की थोड़ी प्रॉब्लम होने लगती है और महँगी भी हो जाती है इस टाइम पे सब्ज़ी। तो अगर आपको सब्ज़ी नहीं बनाना है तो आप इस तरह से हरी मिर्च और हरी लहसुन का चटनी बना करके खा सकते हैं। यह चटनी बारिश के दिनों में बहुत ही पसंद की जाती है। तो इस चटनी को बनाने के लिए मैंने लिया है हरी मिर्च, लहसुन की छिली हुई कलियाँ और बादाम के भुने हुए दाने। तो इस चटनी को बनाने के लिए इसमें तीनों सामग्री हमें बराबर मात्रा में चाहिए। तो सबसे पहले हम पैन गरम करते हैं और उसमें डाल देते हैं तेल। तेल हमें तीन से चार चम्मच डालना है। यह चटनी खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होती है। इस चटनी को आप दाल चावल के साथ खा सकते हैं या रोटी या पराठे के साथ भी खा सकते हैं। तो तेल गरम हो चुका है, मैं इसमें डाल देती हूँ चुटकी भर जीरा। जीरा हल्का सा चटक चुका है, मैं इसमें डाल दूँगी लहसुन की कलियों को और इसके साथ ही डाल देंगे हरी मिर्च। हरी मिर्च को मैंने साफ़ पानी से अच्छे से धो करके और कपड़े से पोंछ करके लिया है और इसके साथ ही इसमें डाल देंगे मूंगफली के दाने। तो दानों को मैं डाल करके अच्छे से चलाऊँगी। ये सारा काम मुझे धीमी आंच पर ही करना है। और इस चटनी को बनाने के लिए किसी भी मोटी तली या कढ़ाई में ही बनाएँ, क्योंकि लहसुन की कलियों को और हरी मिर्च को पकने में थोड़ा टाइम लगता है। तो अभी मैंने ढक करके पकने के लिए रख दिया था और तीन से चार मिनट हो गए हैं। मैं एक बार अच्छे से इसे उलट पलट लेती हूँ और इसके साथ ही मैं डाल दूँगी इसमें स्वाद के अनुसार नमक और बीच बीच में चलाते हुए दो से तीन मिनट तक पकाना है। चाहे तो आप ढक करके पकाएँ या तो बिना ढके भी पका सकते हैं। तो चटनी बनाने के साथ एक ख़ास काम और कर लेते हैं। रेसिपी पिटारा चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के नीचे दिए गए रेड सब्सक्राइब बटन को क्लिक कर बेल आइकन की घंटी को प्रेस करें, जिससे मेरे द्वारा शेयर की जाने वाली कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। तो लगभग तीन से चार मिनट हो गए हैं और लहसुन और हरी मिर्च अच्छे से पक चुके हैं। तो मैं इसमें एक चम्मच डाल देती हूँ अमचूर पाउडर। गैस का फ्लेम बिल्कुल भी मैंने बंद कर दिया है। अगर आपके पास अमचूर पाउडर नहीं है तो आप इसमें आधा नींबू निचोड़ कर डाल सकते हैं। तो अभी मैंने हरी मिर्च और लहसुन को ठंडा होने के लिए रख दिया था और ठंडा हो गया है अच्छे से। तो अभी मैं इसको मिक्सर जार में भर करके इसका चटनी बना लूँगी। तो चटनी बनाने के लिए मुझे कोई भी पानी इसमें ऐड नहीं करना है। मिक्सर को थोड़ा सा रुक रुक करके चलाना है और बीच बीच में चम्मच से चलाते रहें। हल्का सा दरदरा चटनी बना करके तैयार करना है मुझे। तो देखिए सारी सामग्री मैंने इसमें भर ली है। तो लीजिए, चटनी भी बन करके तैयार हो गई है। इस तरह से आप भी चटनी बना करके ज़रूर ट्राई करिएगा। और अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में।